जम्मू में फिर से ड्रोन वाली साजिश दोहराई जा रही है। दरअसल जम्मू के सांबा सेक्टर में तीन जगह ड्रोन देखा गया। ये धुंधलाती तस्वीरें खतरे की घंटी हैं, जो अंधेरे की आड़ में ये बताती हैं कि ये आतंक की गहरी साजिश है। जम्मू के सांबा सेक्टर में रहने वाले कुछ लोगों ने जब आसमान में इस टिमटिमाती रोशनी को देखा तो उनके होश उड़ गए। पहले तो सभी ने इसे कोई हेलीकॉप्टर समझा, लेकिन जब आवाज हेलीकॉप्टर जैसी नहीं थी तो उन्हें समझते देर नहीं लगी कि ये पाकिस्तान की साजिश वाला ड्रोन है। पाकिस्तान से लगी भारत की सीमा के पास सांबा सेक्टर में ड्रोन की खबर से हड़कंप मच गया। आसपास के लोगों ने फौरन पुलिस को इसकी सूचना दी। कुछ ही मिनटों में पुलिस मौके पर पहुंच गई। लेकिन सांबा सेक्टर में दिखने वाला ड्रोन अकेला नहीं था। ये ड्रोन अपने साथ तीन और साथियों को भी लाया था। सरहद पर एक बार फिर ड्रोन का खतरा मंडराया तो सुरक्षा एजेंसियां चौकन्ना हो गई। एक ही दिन में चार जगहों पर ड्रोन दिखने से आतंकी साजिश का शक भी गहराता जा रहा है। अखनूर सेक्टर में भारतीय सीमा के पास दिखे ड्रोन को एजेंसियां खतरे की घंटी मान रही हैं। duniya Tak बॉर्डर के पास उस इलाके में पहुंचा जहां गुरुवार शाम को ये ड्रोन दिखाई दिया था। ये जगह पाकिस्तान की सीमा से सटी हुई है। यही वजह है कि ड्रोन से आतंकी साजिश का खतरा बढ़ गया है।
इस समय हम मौजूद हैं भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास अखनूर सेक्टर के परगवाल इलाके में, और मेरे पीछे जो आप ये कांटेदार तार देख रहे हैं ये जीरो लाइन है। मेरे कैमरा पर्सन आपको इस समय अंतर्राष्ट्रीय सीमा की जो है तस्वीरें दिखा रहे हैं। आप यहाँ पर सीमा सुरक्षा बल की चौकियों को भी देख सकते हैं। और इसी इलाके में, परगवाल इलाके में ही कल देर रात जो है एक ड्रोन की हरकत जो है वो देखी गई। ये जो ड्रोन है यहाँ के स्थानीय लोगों ने देखा और उसके बाद उन्होंने तुरंत जो है सुरक्षा बलों को जो है इसकी सूचना दी और उसके बाद यहाँ पर एक गहन तलाशी अभियान चलाया गया जो कि सुबह तक चला। सुबह जो है उस तलाशी अभियान को फिर रोक दिया गया क्योंकि सुरक्षा बलों के हाथ यहाँ पर कुछ नहीं लगा, क्योंकि पहले भी हमने देखा है कि जब भी ड्रोन की हरकत देखी गई है, ड्रोन के जरिए पाकिस्तान ने यहां पर हथियार भेजे हैं जम्मू कश्मीर में, उसकी तस्करी करने के लिए ड्रोन का प्रयोग किया गया है। साथ ही में जो ड्रग्स की जो स्मगलिंग होती है, जो तस्करी होती है, उसके लिए भी ड्रोन का प्रयोग किया जा रहा है। तो इस समय ये काफी ज्यादा चिंता का विषय है सिक्योरिटी एजेंसीज के लिए।
ड्रोन दिखने के बाद आसपास के इलाकों में सर्च ऑपरेशन तेज कर दिया गया। सुरक्षा एजेंसियां ये पता लगाने की कोशिश कर रही हैं कि ड्रोन के आने का असल मकसद क्या था। आसपास के इलाके में ड्रोन का सुराग तलाशा जा रहा है। स्थानीय लोगों से भी पूछताछ की जा रही है कि किसी ने ड्रोन से कुछ गिरते हुए देखा तो नहीं था। खतरा इसलिए भी बढ़ गया है कि पिछले कुछ महीने में ड्रोन से नशा और असलहा भेजने की वारदात भी बढ़ी है। डर इस बात का है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ड्रोन ने आतंक के सामान की डिलीवरी की और आसानी से वापस लौट गया। ड्रोन दिखने की वारदात से आसपास के लोग काफी डरे हुए हैं। पिछले कई महीनों से स्थानीय लोगों ने ड्रोन के खतरे को करीब से महसूस किया है। बता दें कि जून के महीने में जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पर हुए हमले से लोगों का डर और बढ़ गया है। सुरक्षा एजेंसियां सतर्क हैं और आसपास के लोग भी सुरक्षा बल का सहयोग कर रहे हैं। यही वजह है कि सीमा के पास ड्रोन दिखते ही लोगों ने इसकी इत्तला पुलिस को दे दी।